हेलो एबरीबन सिबिल सेवा में आप सबका स्वागत है और एक जो वीडियो है और जो हाई कोड की वेकेंसी है उसके उपर है और बहुत सारे बच्चों की क्वेरी चल लही थी कि भाई कब तक आ जागा नोटिफिकेशन तो देखें उस पर हम लोग टोटल डिसक्रेशन करें वीडियो को 2x में देख लीजेगा इंफॉर्मेटिव वीडियो है और चैनल को सब्स्राइब कर लिजेगा और मैं डिस्क्रिप्शन भी टेलीग्राम चैनल का लिंक देदूंगा यूटूब चैनल का लिंक मैं देदूंगा और ये पीडिया जो है आपको मिल जाएगी मेर प्रस आफ और एकीडियो क्या था थिक इन बातों पर है मुट्व करेंगे और बिट्रू बात करेंगे अब देख सकते हैं मेरे चोइज बाते होती हैं वह बिना तरफ्य के बाते नहीं होती है तो ये लिंक रहा है यूटूब का चलिए सुरू करते हैं बहले तो यह इग्जाम कराता था ठीक है पहले यह लेकिन अब क्या हो गया है इसको एंटिय कराती यह नेशनल टेस्टिंग एजनसी इसका जो मिंस्टाफ लेकिन जो अथोर्टी बॉटी होती है अलहबाद हाइग कोड़ होता है ठीक है अब चलिए बात कर लेते हैं कि क्वालिफिकेशन क्या चाहिए देखे रिव्यू आफिसर के लिए यह पिछले साल के इसको इस साल में मत कंसिडर कीजिएगा रिव्यू आफिसर के लिए लेबल करणा होना चाहिए यह यह उनिवर्सिटी स्टेबलिज भाई मतलब इन तीनों में से कोई हो अगर नहीं है तो ग्रेजुएशन तीक है ग्रेजुएशन में आपका किसी एक में छे महीने के लिए छे मंत के लिए आपका कंप्यूटर पढ़ा होना चाहिए जिसका पेपर होना चाहिए और आपके रिजल्ट में वो मेंसल होना चाहिए अगर यह है तो भी आपके अपका अपी लिजबल है ठीक है तुछल्ट तो यह है और 25 वर्ट पर मिनट इंगलिस की टाइपिंग इस है बहुत एजली आप कर सकते हैं में मुद्दा आता है मेरिट में आने के लिए माक्स ठीक है तो यह रही बात अब आते हैं नेक्स्ट असिस्टेंट रिवीव ऑफिसर्स के लिए पिछले साल में साथ में साथ में मतलब क्लास में आपके मांक सीट पर मिंसर होना चाहिए ठीक है तो आप इलिजबल है कि भाई आप दे सकते हैं अब एज लिमिट बता देते हैं यह तो इलिजबल्टी रही एज लिमिट क्या है 21 से 35 साल जो की काफी ज्यादा है अगर देखा यह पिछले इनफECT 111 से आ रो सकती है और और बेज सकती है कि यह तो आपने लेकी चारसे पहलेख से बीच में वैकल आने की साभावना है जो कि बगात ही देखा लेकुार्व. बहुत ही प्रपूटेटेट जॉब है आरो यारो की ठीक है चलिए बात कर लेते हैं सलेबस का सलेबस में आप देखेंगे यह देखिए उसमें क्या होता ना जैसे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ तस इग्यारव बारा सेक्षिन है तो यह बारा सेक्षिन मार्स वा लिखें अधर ने संगते हैं इसमें इंते हैं इसमाहिए जो में मूवें प्रे नेश्टर लाइक केविए पारे इंडिया प्लिटेव में इकोनोमिक्स हैं कलचर इंडियन अग्रिक्रीशंटरी पॉप्यलेशन उकोलोजी अरवना़जिएशन यह सब उपीद है जी टोपि मतलब math reasoning का basic जो होता है वो आता है, बहुत easy आता है special knowledge regarding education culture industry उत्तरप्रदेश का थोड़ा special UP special कह सकते हैं ठीक, 10-10 बारा-बारा question किसी में 20 question ऐसे रहते हैं knowledge आप general English, general English और general Hindi की ये question आते हैं elementary 10 question computer का आपको मिल जाएगा तो ये ऐसे होते हैं, तो ये ऐसे होते हैं, तो ये दो सो मास का paper होता है और ये बहुत, मतलब आप देख सकते हैं, या पर लिखा भी है, negative marking सबसे बड़ी बात है कि नहीं होता है, इसलिए cut up थोड़ा सा high भी रहता है क्योंकि negative marking नहीं होगा, तो कुछ लोग की तुक्के भी सही होगा और typing में क्या है, कि आप 50 number में से कम से कम 45 number तो पाई जाता है और अगर इधर 160 पर पागया है, तो 200 plus हो जाता है cut up मतलब इक बात कर रहे हैं तो बहुत easy हो जाता है और वहाँ तक आप पहुच भी सकते हैं same assistant review officer का भी है, उसमें भी कोई answer नहीं है objective होता है, देखे, negative marking नहीं होती है, आपे देखे, साफ साफ रिखा हुआ है और चलिए, इसमें typing में बार लेते हैं typing में क्या होता है, 500 word आपको 20 minute में type करना होता है, ठीक है, 20 minute आपको दिया जाता है अब इसमें एक question गलत करने के 0.1 marks, मतलब अगर 10 एक word का, और 10 word आप गलती कर रहे हैं तो एक number कटेगा मतलब अगर आप पूरे paper में 50 word भी गलत कर रहे हैं तो भी 5 marks ही आपके कटेंगे, मतलब 45 आपके ING, जो कि बहुत ही easily आ जाते हैं लोगों के जो अभी तक मेरी कुछ बात हुई है, उसमें से पता चला है कि अगस्त तक आपको ये notification देखने को मिल सकता है और आपको मैं बता दूँ, तीन से चार महीने में पूरे exam आपको clear करके दे देता है, क्योंकि ज्यादा होता है एक exam होता है, रिजल्ट आ जाता है एक दो महीने कर सकते हैं करीब, तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद, जैन, जै वारत